प्रकाश भाग दो।
इस वीडियो का उद्देश्य है उत्तल और अवतल आईनों के बारे में जानना। गौर से देखिए, ध्यान से देखिए, इस आईने में झांक के देखिए। कभी साफ दिखता है, कभी धुंधला दिखता है, आसमान दिखता है, धरती दिखती है। अरे, कभी मेरे जैसे उसमें एक दिखता है और कभी अनेक दिखते हैं। अंतर क्या है? फर्क बताइए। अरे श्रीमान जी, ध्यान किधर है? आईना तो इधर है। रामू कितना लंबा दिखता है, मीना तो छोटी सी दिखती है। ये सचमुच अजब है, ये आईना भी गजब है। कभी चौंका देता है तो कभी बहला देता है। बच्चों, हाँ, मैं आईने के बारे में बता रहा हूँ। आईना काफी दिलचस्प है और उसकी कई खूबियां हैं। इस वीडियो में आईने के कई पहलुओं के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में हम उत्तल और अवतल आईनों के बारे में भी जानेंगे। चलिए रिंकू और रमा के पास फिर जाएंगे, जो अपने दादाजी के यहाँ आए हैं।
बच्चों, जल्दी से आओ, मेले में जाना है। सुना है इस बार मेले में बहुत ही दिलचस्प चीजें हैं।
जी जी, हम आ रहे हैं दादाजी।
दादाजी, हम मेले में खूब खेलेंगे और मजा करेंगे।
ये लो, आ गए।
वाह, ये मेला कितना बड़ा है। चलिए दादाजी, यहाँ से शुरू करते हैं।
दादाजी, देखिए यहाँ लिखा है कि यह चमत्कारी कमरा है। इसमें अंदर चलें।
हाँ, मुझे भी पता करना है कि यहाँ कौन-कौन से चमत्कार दिखेंगे। चलो देखेंगे। ओहो, सब गड़बड़ गड़बड़ लग रहा है। इतने सारे प्रतिबिंब। रिंकू, अरे देखो, यहाँ कितने आईने हैं।
मैं यहाँ इतनी मोटी देख रही हूँ।
और यहाँ तो मैं उलट ही गई हूँ। ये सचमुच चमत्कारी कमरा है। दादाजी आप भी देखिए। देख रिंकू, इस वाले आईने में देख, मैं कैसी टेढ़ी मेढ़ी लग रही हूँ। सोच, अगर मैं ऐसी ही होती, कितनी अजीब सी दिखती।
<laughs> हाँ, और अगर मैं इतनी छोटी होती तो छिप छिप के बहुत सारी मलाई खा जाती।
यहाँ पर कई प्रकार के आईने हैं और यहाँ उत्तल या Convex और अवतल या कॉनकेव आईने हैं। इसी वजह से हम सभी मोटे, छोटे, बड़े और अजीब से दिख रहे हैं।
पता करना पड़ेगा कि ये एक दूसरे से कैसे अलग हैं।
चलो चलो, हर एक आईने के पास जाएँगे। रिंकू, ये देखो, इस आईने में मेरा प्रतिबिंब उल्टा दिख रहा है।
क्यों बच्चों, है ना चमत्कारी कमरा? हैरान परेशान हो गए ना? हम आईनों की बात ही निराली है। चलो मैं ही कुछ रहस्य खोलता हूँ। बच्चों, क्या आपको पता है कि रमा का प्रतिबिंब पहले उल्टा और उसके बाद बड़ा क्यों दिखा? आप देख रहे हैं कि मेरा परावर्तक तल अंदर की तरफ दबा हुआ होता है।
बच्चों, मैं अपने भाई अवतल आईने से बहुत अलग हूँ। सोचो तो कैसे? जैसे उसमें झांकने से आप बड़े दिखते हैं, मुझमें झांकने से आप छोटे दिखते हैं। बच्चों, मैं ऐसा आईना हूँ जिसकी परावर्तक सतह बाहर की तरफ उभरी रहती है। जब कोई मेरे सामने आता है, वो छोटा दिखता है। अरे, मैं उसका छोटा भाई हूँ ना। चलो चलो, अब सोचो कि हम कहाँ-कहाँ उपयोग किए जाते हैं। रिंकू, अलग-अलग आईनों के अलग-अलग उपयोग जरूर होंगे। चलो चलो, दादाजी से पूछते हैं।
दादाजी, जब उत्तल आईने और अवतल आईने की सतह अलग हैं, इनके उपयोग भी अलग होंगे।
हाँ बच्चों, आप लोगों ने सही सोचा, दोनों आईनों के अलग उपयोग हैं। जबकि अवतल आईना टॉर्च, कार और स्कूटर की बत्ती में इस्तेमाल होता है। उत्तल आईना कार, बस और अन्य वाहनों में इस्तेमाल होता है।
आ, वो कैसे दादाजी?
वाहनों के अंदर और बाहर के आईने जो होते हैं वे उत्तल आईने हैं। इन आईनों की वजह से वाहन चालक को रास्ते पर चल रहे वाहनों का बेहतर नजारा मिलता है।
हम्म, दादाजी, जिस आईने को हम रोज इस्तेमाल करते हैं वह तो गोलाकार नहीं है।
हाँ, सही कहा तुमने, उसको हम सादा आईना कहते हैं।
हेलो बच्चों, मैं यहाँ का जोकर हूँ। <laughs> क्या आपको पता है कि सादे आईने की भी एक विशेषता है? <laughs> यहाँ देखो, एक सादा आईना है। तुम दोनों उसमें प्रतिबिंब देखकर बताओ कि तुम दोनों ने क्या देखा। <laughs>
ना मैं छोटी दिख रही हूँ ना बड़ी, मैं जैसी हूँ वैसी ही हूँ।
सही कहा, लेकिन मैं इस कागज पर कुछ लिखूंगा। अभी बताओ, क्या तुम उसे पढ़ सकते हो?
म त क त।
ऐसे क्यों पढ़ रही हो? मैं तो बहुत आसानी से पढ़ लूंगी। म न ग ग।
हा हा, सभी अक्षर उल्टे दिख रहे हैं। इतना आसान नहीं है।
<laughs> मजा आया? इस कागज पर लिखा था, बुरा मत कहो, बुरा मत सुनो और बुरा मत देखो।
ओह, हमें समझ ही नहीं आया।
ओ, हमें समझ ही नहीं आया। मजा आ गया।
मजा आ गया।
रमा, देखो इस गोलाकार लेंस को। यहाँ पर रखी छोटी सी छोटी वस्तुएं इतनी बड़ी दिख रही हैं। मैं इन्हें इस्तेमाल करके जासूस बन सकती हूँ।
अरे रिंकू, जग्गा जासूस बनना चाहती हो क्या?
<laughs> मैं इनके बारे में और जानना चाहती हूँ। दादाजी, चलिए घर चलते हैं।
तो बच्चों, आप भी अलग-अलग आईनों के बारे में जानकारी हासिल करना। मैंने सुना है कि जयपुर के शीश महल में अलग-अलग तरह के आईनों का एक कक्ष बनाया गया है और चंडीगढ़ के रॉक गार्डन में भी बहुत मजेदार आईने हैं। आप भी अपनी टीचर जी और माता-पिता से कहना कि वह आपको वहां घुमाने ले जाएं। बच्चों, इस वीडियो में आपने गोलाकार आईनों के बारे में सीखा है। हम अगले वीडियो में गोलाकार लेंस के बारे में सीखेंगे। इसमें छोटी वस्तु बड़ी दिखती है। अगले वीडियो में हम इनके बारे में और ज्यादा जानेंगे।